Hi everyone, सभी का वार्म welcome है Y D your English tutor पे। प्यारे प्यारे व्यूअर्स का एक नई एक्सरसाइज आपके सामने रख रहा हूँ, अगर आपको अच्छी लगेगी तो इसको आगे भी कंटिन्यू करेंगे। एक्सरसाइज का नाम है the letters from the past. अब इसमें क्या होगा, देखो द हिंदू के ताज़ा एडिटोरियल्स तो आप मेरे साथ पढ़ते ही हो, हफ्ते में पाँच दिन या छः दिन, लेकिन कभी-कभी ताज़ा एडिटोरियल को छोड़ के हम द हिंदू में छपी हुई आज से सौ साल पुरानी, पचास साल पुरानी या डेढ़ सौ साल पुरानी न्यूज़ को पढ़ेंगे, जो बेस्ड होगी इंडिया पे या वर्ल्ड पे। अब इस न्यूज़ को पढ़ने का ऑब्जेक्टिव हमारा ये है कि भारत और दुनिया के बारे में, हिस्ट्री के बारे में आप इंटरेस्टिंग तरीके से सीख भी पाएँ और साथ-साथ अपनी English को पढ़ने के तरीके को या स्किल्स को डाइवर्सिफाई कर सकें। जब आप अलग-अलग राइटर्स, अलग-अलग एरा की लिखावट को पढ़ना सीख लेते हैं तो English में खुद ब खुद आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज फर्स्ट एक्सरसाइज है, फर्स्ट अपना एपिसोड है इसका, The Salt Muddle इसका टाइटल है आज के आर्टिकल का। ये आर्टिकल छपा था द हिंदू में सन उन्नीस सौ बाईस में, आज से ठीक सौ साल पहले, जो लिखा हुआ है नमक की होने वाली, अ, कमी पे, नमक का एक सॉल्ट का एक फेमाइन आ गया था कोचीन में। आर्टिकल के ऊपर एक क्विज भी बेस्ड है, आपको दिखा दें। पढ़ते हुए आर्टिकल के बीच में मैं आपसे कुछ, अ, ग्रामर, कुछ वोकैब, कुछ कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चंस डिस्कस करूंगा। इसका सोल्यूशन आपको क्लास के लास्ट में मैं करवाऊंगा, है ना, मैं खुद ही करवाऊंगा आज। तो देख लेना इस क्विज को। अब क्लास को करते हैं शुरू। ये एक्सरसाइजेज लेस देन थर्टी मिनट्स की रहेंगी, तो फटाफट आपका एक चैप्टर जो है हो जाएगा। कह रहे जी The Salt Muddle. देखिए मडल का मतलब होता है गड़बड़, अफरा तफरी। आपको मैंने एक वर्ड बताया हुआ है पेंडेमोनियम या एनार्की या केओस। जब हर तरफ अराजकता होती है उसी को बोलते हैं muddle. A confused state, confusion का माहौल। कह रहे सॉल्ट को लेकर के, नमक को लेकर के कोचीन नाम के शहर में मडल शुरू हो गया है, अफरा तफरी या कंफ्यूज्ड स्टेट शुरू हो गई है। किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा है कि नमक कहाँ पे मिलेगा। अब उस समय ऐसी दिक्कतें होती होंगी आज से सौ साल पहले कि नमक ही नहीं मिल रहा है ना। चलिए सॉल्ट आप जानते हैं नमक को बोलते हैं। सॉल्ट के ऊपर मैं आपसे चार ईडियम्स हमेशा शेयर करता हूँ, शायद दो तीन ईडियम्स कर भी चुका हूँ, एक आधी नहीं है। चार ईडियम्स को आपको दिमाग में बिठा लेना है। एक बार एक छोटा सा ट्राई दो चारों ईडियम्स को, कितनी आपको याद है। Salt of the earth, take something with a pinch या grain of salt, salt the mine and go back to the salt mines. चलो देखिए salt of the earth idiom बहुत बार हो चुकी है। इसका मतलब होता है अ जेन्युइन, अ जेन्युइन और authentic, authentic person, authentic person, ठीक है। क्या बोलेंगे इसको? सॉल्ट बोलेंगे। तो ये तो आप ऑलरेडी ऑलरेडी जानते हैं, जेन्युइन है ना, N U N U I. चलो अगला जो आपका इडियम है take something with a pinch और ग्रेन ऑफ सॉल्ट। इसका मतलब होता है किसी चीज़ पे आँख मूंद के विश्वास ना करना। आपको किसी ने कुछ बताया लेकिन आप आँख मूंद करके विश्वास ना करने के बजाय उसको परखते हो और उसके ऊपर आप थोड़ा सा डाउट बनाए रखते हो। मैं लिख नहीं रहा हूँ यहाँ पे, अपने आप से लिख लो और इसके नोट्स बना लो, ठीक है। किसी चीज़ पे आँख मूंद के विश्वास ना करना। तीसरा है सॉल्ट द माइन। इस ईडियम का मतलब होता है सेल करने से पहले या बेचने से पहले किसी चीज़ को ज़रूरत से ज़्यादा अच्छा दिखाना। आपको एक गाड़ी है, गाड़ी को सेल करना है, सेल करने से पहले आप गाड़ी के ऊपर बढ़िया पेंट वेंट करवा रहे हो, टायर नए डलवा रहे हो, उसका स्पीडोमीटर है उसको पीछे खींच के ला रहे हो, गाड़ी को साफ सुथरा कर रहे हो। जितनी सुंदर और जितनी बढ़िया आपकी गाड़ी नहीं है उससे ज़्यादा बढ़िया दिखाने की कोशिश कर रहे हो ताकि दाम अच्छे मिल जाएं। इसी को बोलते हैं सॉल्ट द माइन। ये एडियम निकली है पुराने ज़माने से, जब खदान यानी माइन को बेचने से पहले व्यापारी क्या करते थे, अपनी सोने की माइन है ना तो उसके मुंह के ऊपर खूब सारा सोना रख देंगे, सोने का चूरा रख देंगे। तो वो क्या करते थे, माइन को, सोने वाली माइन को ऐसा दिखाते थे कि इसमें बहुत सारा सोना है, तो वो सोना एक्चुअल में उसके मुंह पे रहता था, अंदर निकलने पे सोना नहीं निकलता था। तो वहीं से एडियम निकली है सॉल्ट द माइन। चलिए लास्ट है go back to the salt mines. Salt mine का मतलब होता है नमक की खदान। नमक की खदान में काम करते हो तो आप एक, अ, एक स्लेव की तरह हो। पुराने टाइम में जो स्लेव की तरह काम करते थे वो लोग नमक की खदानों में काम करते थे, ऐसा समझ लो। तो अगर आप go back to the salt mine कर रहे हैं ना, तो आप एक लंबी छुट्टी के बाद अपनी ड्यूटी को ज्वाइन कर रहे हैं। Join your duty, join back your work duty, ठीक है, योर वर्क, वर्क या ड्यूटी। तो ज-, ऐसा ही लगता है ना आदमी को, मैं स्लेवरी कर रहा हूँ, वापस जा रहा हूँ अपने ऑफिस में, काम करने का मन नहीं हो रहा, तो आप बोलेंगे I am going back to the salt mines from this Monday. तो चार इडियम्स अपने दिमाग में बिठाना। अब आगे बढ़ेंगे जल्दी से इस आर्टिकल के चार पांच वोकैब वर्ड्स है ना, वो मैं आपको दिखा देता हूँ एक साथ, ताकि इस छोटे से आर्टिकल को पढ़ने में आपको ज़्यादा दिक्कत ना आए। उसी के साथ मैं ऐड करना चाहूँगा।
जिन प्यारे प्यारे स्टूडेंट्स ने ऐप को डाउनलोड नहीं किया है, वाई टी ऐप को डाउनलोड करो, आपकी अपनी ऐप है। फर्स्ट कमेंट में इसका लिंक रखा है इसी वीडियो के नीचे। ऐप पे आपको मिलेंगे courses for writing, SSC and banking. Writing course में डिस्क्रिप्टिव लिखना सीखते हो, यूपीएससी या किसी भी एग्जाम के लिए essay, summary, report, précis. Almost 60 to 80 hours का कोर्स है। अच्छे ढंग से करोगे तो इंडिपेंडेंटली राइट करना सीख जाओगे इन English. ये कोड लग रहा है, इसको लगा करके आप फ़ायदा ले सकते हैं आज मिडनाइट तक 475 में। अभी इसका प्राइस बढ़ने वाले हैं नेक्स्ट मंथ से, उससे पहले फ़ायदा ज़रूर से लें। बैंकिंग कोर्स के अंदर आपको पूरा बैंकिंग का सिलेबस, क्लरिकल और पीओ, प्रीलिम्स और मेंस का प्लेंटी ऑफ प्रैक्टिस सेशंस के साथ में कवर करवाया जाता है। तो सही अप्रोच देख करके कैसे मार्क्स को बूस्ट करना है ये बैंकिंग कोर्स में सीख सकते हैं। इसी तरीके से एसएससी के कोर्स में एसएससी के सभी एग्जाम्स का प्रीलिम्स और मेंस आपको तैयार करवाया जाता है। एक एक वैरायटी के क्वेश्चन को डिटेल्ड अप्रोच के साथ में करना सिखाया जाता है। कोर्सेज से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो, ये टीम का नंबर है, आप इस पर व्हाट्सअप करके टीम से बात कर सकते हैं। ऐप का लिंक इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में रखा हुआ है।
चलो लास्ट हमने छोड़ा था केओस पे।
सॉरी जॉन्ट पे, है ना। जॉन्ट का मतलब क्या होता है? एक गेड़ी, एक जर्नी फॉर प्लेजर, कल की आर्टिकल में आया था। आज शुरू करेंगे केओस से। Chaos, anarchy, mayhem, uproar, shambles, pandemonium, havoc, upheaval, सब का मतलब होता है अराजकता, अफरा तफरी का माहौल। जब कानून जो है चला जाता है, कानून आपको अपने आसपास जो है कानून का राज ना दिखाई दे तो आप समझ लो वहाँ पे अराजकता फैली हुई है, कोई मार रहा है किसी को, कोई काट रहा है, कुछ ऐसा उल्टा सीधा काम हो रहा है। इसी के लिए एक वर्ड है मडल। मडल वर्ड का मतलब होता है एक्चुअल में अ स्टेट ऑफ कंफ्यूजन। जब कुछ समझ ना आ रहा हो ना, उसी को बोलते हैं English में मडल। कुछ मिलता जुलता है केओस से, इसलिए इसके साथ में मैंने रख दिया है। After the Taliban took over Kabul, there was an atmosphere of chaos या मडल ऑन the streets. जब तालिबान ने टेक ओवर कर लिया काबुल पे, एक वातावरण था, एटमॉस्फेयर था जो था केओस का, यानी अराजकता का या मडल का, स्टेट ऑफ कंफ्यूजन का वहाँ की गलियों में। एक वर्ड है एक्सचेकर, बहुत बार हो चुका है, जो लोग पढ़ते हैं इस वर्ड को अच्छे से जानते हैं। एक्सचेकर का मतलब है सरकारी खजाना, पब्लिक फंड्स, और इसी के लिए वर्ड हमारे पास कॉफर्स। सरकार का जो भी खजाना है ना, वो हमारा ही खजाना है, मतलब पब्लिक का ही फंड्स होते हैं, वो लोगों से ही सरकार बनती है, और पब्लिक फंड्स के लिए हम यूज़ करते हैं वर्ड एक्सचेकर या कॉफर्स को। The latest bail out package will cost the exchequer fifty thousand rupees crore, crore rupees. जो लेटेस्ट बेल आउट पैकेज है, बेल आउट पैकेज का मतलब होता है किसी को बचाने के लिए सरकार जब पैसा लगाती है, जैसे किसानों के लिए कोई पैकेज निकाला, अ, तूफान आने के बाद फसलों के लिए कोई पैकेज निकाला, कोरोना आने के बाद पेंडेमिक के लिए कोई पैकेज निकाला, तो बेल आउट पैकेज जो आया ना अभी अभी, वो कॉस्ट करेगा, उसकी कीमत आएगी हमारे सरकारी खजाने को पचास हज़ार करोड़ रुपए। तो याद रखेंगे इस वर्ड को, आर्टिकल में आएगा ये। अब देख लो ये वर्ड आज भी आ रहा था, आज से सौ साल पहले भी आ रहा था। वो कैब जो है ना टाइमलेसनेस होती है इसमें, इसका कोई टाइम नहीं है फिक्स। कुछ बच्चे मुझसे पूछते हैं ना सर छः महीने की वो कैब करनी है हमें, अरे English थोड़ा ना बदल गई छः महीने में। तो वो कैब को हमेशा ऐसे अप्रोच करो जैसे एक लैंग्वेज को अप्रोच करते हो। आज से सौ साल पहले भी आ रहे थे वर्ड्स। स्कैरसिटी, स्कैरसिटी का मतलब है shortage. The industry is suffering from a scarcity of skilled workers. Industry suffer कर रही है एक शॉर्टेज को, एक कमी को स्किल्ड वर्कर्स की। शॉर्टेज समझते हो ना, किसी चीज़ की कमी। अब कमी के लिए देखो आज वर्ड आया स्कैरसिटी, कभी वर्ड मिलेगा डेफिसिट, कभी वर्ड मिलेगा डर्थ, है ना, कभी वर्ड मिलेगा पॉसिटी, और भी है एक दो वर्ड्स इसके लिए, इनसफिशिएंसी, है ना। तो ये सारे के सर, सारे के सारे जो वर्ड्स हैं इसके सिनोनिम्स हैं, कभी कोई आएगा कभी कोई आएगा। एक और वर्ड है स्कैंटीनेस, आज लिखना भूल गया मैं इसको, स्कैंटीनेस। तो इनको आपको दिमाग में थोड़ा कनेक्ट करके रखना है। रीडिंग करोगे जितना ये वर्ड अपने आप कनेक्ट होके बैठ जाएंगे। वोकैब से धक्का मत करो, रीड करो जितना हो सके। लास्ट अपना सेकंड लास्ट फ्रेज है ऑन the brink of, इसका मतलब होता है कगार पे। The world is on the brink of an irreversible climate change. दुनिया कगार पे है एक ऐसे मौसम में बदलाव की, क्लाइमेट चेंज की, जो इरिवर्सिबल होगा, जिसको फिर से बद-, जो हम पुरानी अवस्था में नहीं ले पाएंगे, परमानेंट होगा जो।
Permanent. On the verge of, on the verge of, on the brink of and on the cusp of, तीनों का मतलब एक ही है। इस फ्रेज के साथ गलती ये होती है, ऑन की जगह पे एट लगा होता है, जो कि गलत होगा। हमेशा क्या लगाना है इसके साथ में? ऑन लगाना है। लास्ट अपना एडवर्बियल फ्रेज है by no means. By nons का मीन, नो मीन्स का मतलब है not at all, यानी बिल्कुल भी, बिल्कुल भी नहीं। Unemployment is by no means limited to uneducated job seekers. बेरोजगारी बिल्कुल भी लिमिटेड नहीं है, बेरोजगारी बिल्कुल भी सीमित नहीं है अनपढ़ जॉब पाने वाले लोगों तक। बेरोजगारी आजकल पढ़े लिखे लोगों में भी मिलेगी। तो by no means is limited to uneducated job seeker. Job seeker वो आदमी है जो जॉब को पाने की, सीक करने की कोशिश कर रहा है। अब देखो not at all को हार्डली, बेरली, स्केर्सली भी बोल सकते हैं। आज ये फ्रेज आर्टिकल में देखेंगे बाय नो मीन्स। चलिए आ जाइए अब आर्टिकल को शुरू कर लेते हैं। समरी इसकी देने की जरूरत नहीं है, ये एक प्रेस क्लिपिंग है। आपको बताया गया कि कोचीन में नमक कम पड़ गया और क्यों कम पड़ रहा है। कह रहे हैं जी, आ, हम्म, Cochin is just now at the verge of a salt famine as there is very great scarcity of salt in the state at present. कह रहे जो कोचीन है, अब उस समय स्टेट हुआ करती थी, कह रहे कोचीन अभी है एट the verge of, यानी कि कगार पे, at the verge of, at the brink of, at the cusp of, याद है ना। तो कोचीन अभी कगार पे है नमक के एक फेमाइन की। फेमाइन का मतलब होता है अकाल, समझ गए, अकाल। तो नमक का अकाल है, उसकी फेमाइन, उसकी वर्ज पे, उसके कगार पे आ गया है। और क्यों आ गया भाई? कह रहे क्योंकि एज एक बहुत ही बड़ी ग्रेट स्कैरसिटी है, वेरी ग्रेट स्कैरसिटी यानी बहुत बड़ी कमी है। और किसकी भाई? ऑफ सॉल्ट, नमक की। और कहाँ पे? इसी स्टेट कोचीन में, एट प्रेजेंट, आज के दिन। समझ में आ गया सेंटेंस? बिल्कुल आसान है। एक सेकंड रुक जाओ, इसको मैं उड़ा दूं यहाँ से। हम्म, चलो अब सेंटेंस आपको समझ, समझ में आ गया होगा, पर इसमें पड़ी हुई है एक एरर। अब देखो एरर ढूंढनी है आपको, दो या तीन बार करवा चुका हूँ अभी तक जितनी क्लास हुई है उसी के अंदर पिछले पाँच मिनट में। एक बार पूरे ठंडे दिमाग से सोचो जो मैंने समझाया था वहाँ पे उसके हिसाब से कहाँ एरर रखी हुई है। नहीं समझ में आया? चलो, कोचीन सब्जेक्ट है, इज इसकी वर्ब है, स्कैरसिटी सब्जेक्ट है, इज इसकी वर्ब है, क्लोज there से शुरू हुआ है इसलिए वर्ब के बाद में सब्जेक्ट को रखा गया है। एरर आपको मिलेगी सर यहाँ पे एट the verge of में। एट the verge of को ऐसा नहीं लिखते, आप लिखते हैं on the verge of, on the brink of, on the cusp of. At use नहीं होगा, ऑन ही यूज होगा इन फ्रेजेस के साथ, बताया था ना आपको। The company is on the verge of bankruptcy, company दिवालियापन की कगार पे है। She is on the brink of madness, वो पागलपन की कगार पे है। तो इस एरर को आपको दिमाग में बिठाना है। फेमिन का मतलब होता है अकाल, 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 लेकिन इससे एक मिलता जुलता वर्ड है ड्रॉट, इसमें लगता है बीच में ओ, ठीक है, ओ याद रखना, ओ लगता है इसमें, ए नहीं लगता। ड्रॉट का मतलब होता है सूखा, लैक ऑफ रेन।
समझ गए? अकाल और सूखे में थोड़ा फ़र्क होता है कि नहीं होता? अकाल में खाना नहीं होता, सूखे में बारिश नहीं होती, तो दो अलग अलग चीज़ें हैं, वैसे कनेक्टेड हैं। आप बोल सकते हो कि ड्रॉट के बाद ही फेमिन आता है, मान लूँगा इस बात को, लेकिन ये दोनों अलग अलग वर्ड्स हैं, इनको कनेक्ट मत करना, मतलब कनेक्ट करना इसी तरीके से कनेक्ट करना। चलो आगे बढ़ते हैं। स्कैरसिटी मतलब कमी होता है। अब एरर बता दी आपको मैंने, ऑन द वर्ज ऑफ की जगह एट द वर्ज ऑफ की जगह ऑन द वर्ज ऑफ आएगा। कह रहे the Dewan is now granting free permits to merchants to import salt from outside to meet the requirements of the people. कह रहे जो दीवान है कोचीन का, अब ये दीवान क्या है, उस वक्त के क्या होते थे, पीएम ही मान लो ना, सॉरी सीएम ही मान लो ना। तो इस स्टेट के जो उस समय के सीएम थे, दीवान जो थे, अब वो ग्रांट कर रहे हैं फ्री परमिट्स को, और किन को, मर्चेंट्स को, सारे व्यापारियों को। और किस लिए भाई, परमिट्स दिए जा रहे हैं इंपोर्ट करने के लिए, आयात करने के लिए नमक को, सॉल्ट को, और कहाँ से, बाहर से, फ्रॉम आउटसाइड। और क्यों करना है सारा काम, टू लगा के बता रहा है, to meet the requirements of people, लोगों की ज़रूरत को पूरा करने के लिए, मीट करने के लिए उनकी रिक्वायरमेंट्स को। समझ आ गया सेंटेंस? दीवान की वो है इज नाउ ग्रांटिंग, बाकी पूरा सेंटेंस आपके सामने है, सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है। अब आ जाओ नेक्स्ट सेंटेंस पे। कह रहा है जी there are no salt available at the depot at Mallipuram and the loss of revenue that had resulted to state by this muddle is by no means small. अब ये लंबा सेंटेंस है, इतना ही पढ़ेंगे। कह रहा है जी देर आर नो सॉल्ट, कोई भी सॉल्ट नहीं बचा है, नमक नहीं बचा है, और कहाँ पे अवेलेबल नहीं बचा है, डेपो पे या स्टोरेज पे, जो है मल्लीपुरम नाम के शहर की। तो कोचीन स्टेट का पार्ट होगा मल्लीपुरम। मल्लीपुरम के डेपो में, गोदाम में बिल्कुल भी नमक नहीं बचा है। और जो लॉस है, जो कमी है, जो नुकसान है सरकारी खजाने को रेवेन्यू का, यानी कि इनकम का, कह रहे वो जो रिजल्ट हुआ है, और किसको, इस स्टेट को, कोचीन को, और किसके द्वारा, इस पूरी मडल के द्वारा, इस पूरी कंफ्यूजन के द्वारा, कह रहे वो है बिल्कुल भी नहीं, बाय नो मीन्स, बिल्कुल भी नहीं, स्मॉल यानी कि छोटा। समझ में आ गया सेंटेंस? सॉल्ट की वर्ब है आर, लॉस की वर्ब है इज, दैट की वर्ब है हैज रिजल्टेड, दैट आया है लॉस ऑफ रेवेन्यू के लिए। अब ये बाकी का पढ़ लेंगे तो इससे पूरा सेंटेंस रेडी हो जाएगा। कह रहा है not to speak of the hardships caused to the people. कह रहा है बात ही मत करो, not to speak of, not to speak का मतलब होता है बात करने की ज़रूरत ही नहीं है, अरे ये तो कहने की ज़रूरत ही नहीं है। कह रहा है ये तो कहने की ज़रूरत ही नहीं है उस हार्डशिप के बारे में, उस परेशानी के बारे में जो कोज हुई है, जिसका जो की गई है, जो पैदा हुई है लोगों के लिए, टू द पीपल। आगे बात समझ में?
चलो सेंटेंस अब पूरा आप मेरे ख्याल समझ गए होंगे। सरकारी खजाने का तो नुकसान वैसे ही छोटा नहीं है, बाय नो मीन स्मॉल है, ऊपर आप तो बात ही मत करो उस परेशानी की जो लोगों को भी हो रही है। अब इस सेंटेंस को देख करके आपको आइडिया लगेगा इंपीरियलिस्ट समाज कैसे होते थे। नमक नहीं है तो लोग नमक की कमी से जो परेशान है वो बाद में बताया गया है, पहले आपको ये बताया गया कि सरकारी खजाने को नुकसान हो रहा है नमक ना होने से। अंग्रेजों का राज था है ना, सब पैसे वैसे के हिसाब से गेम चलता था पूरा। अब सेंटेंस की स्ट्रक्चर आपने देख ली है, इसमें मिलेगा एक एरर। फटाफट वो एरर आपको मैं दिखा देता हूँ। एरर ये है, यहाँ पे लगा हुआ है आर, और ये आर आया है सॉल्ट के लिए। ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि क्लोज शुरू हो रहा है देयर से, तो देयर से शुरू होने वाले क्लोज में जो वर्ब रखी होती है वो बाद में रखे हुए सब्जेक्ट के हिसाब से होती है। अब इस आर का सब्जेक्ट तो सॉल्ट है, देयर तो नहीं है, तो सॉल्ट के हिसाब से यहाँ पे सिंगुलर वर्ब आनी चाहिए। पूरा जो कॉन्सेप्ट है वो ऐसा ही है कि देयर के बाद में is, am, are, was, were, has been, have been, कोई भी बी फैमिली की वर्ब आ जाए, लिंक वर्ब, सब्जेक्ट के हिसाब से बाद में रखे नाउन के हिसाब से आएगी, देयर के हिसाब से नहीं आएगी। जैसे देयर वॉज या were a murder in the city last night, और देयर वॉज या were three murders in the city last night. यहाँ जो वर्ब आएगी इस नाउन के हिसाब से आएगी, अ मर्डर के हिसाब से। यहाँ जो वर्ब आएगी इस नाउन के हिसाब से आएगी, थ्री मर्डर्स के हिसाब से। तो फर्स्ट केस में आप लगाएँगे देयर वॉज अ मर्डर, ऐसा ही आएगा ना, और सेकंड केस में देयर वर थ्री मर्डर्स। तो इस देयर से, इस देयर से इस वर्ब का कोई सीधा कनेक्शन, कोई सीधा कनेक्शन नहीं है। इसका कनेक्शन इसके साथ है, इसका कनेक्शन इसके साथ है। तो इसी फॉर्मूला को फॉलो करते हुए यहाँ आना चाहिए there was no salt. Salt plural नहीं है बल्कि ये एक अनकाउंटेबल क्वांटिटी है, देयर इज नो सॉल्ट आपको लिखना चाहिए। By not to speak of मैंने आपको बता दिया, कहने की जरूरत नहीं है। Cost of purchasing a car is very high in India, not to speak of the cost of fuel and maintenance. Car को खरीदने की जो कीमत है बहुत ज़्यादा है भारत देश में, इसकी तो कोई बात ही मत करे जो कॉस्ट है उसको चलाने की और उसको मेंटेन करने की। आ रही बात समझ में? ऐसे आप इसको यूज़ करेंगे, इसको कहने की तो ज़रूरत ही नहीं है उसको चलाने और मेंटेन करने की कॉस्ट की। चलिए, हार्डशिप का मतलब होता है ट्रबल या परेशानी। कह रहे हैं जी, अब देखो खत्म होने वाला article. It is stated that the exchequer must have already incurred a loss in revenue of about a lakh of rupees owing to the contractor's default. कह रहे जी ऐसा स्टेट किया गया है, इट इज स्टेटेड, ऐसा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? दैट वो ये कि सरकारी जो खजाना है वो पहले से ही इनकर कर चुका है, मस्ट हैव ऑलरेडी इनकर्ड, जरूर ही ये काम पास्ट में हो चुका है, मस्ट हैव प्लस में इनकर्ड, इनकर का मतलब है सहना। तो सरकारी खजाना जरूर ही सह चुका है एक नुकसान को, लॉस को, जो है रेवेन्यू का यानी कमाई का, लगभग एक लाख रुपयों की। और क्यों हो रहा है ये? ये हो रहा है ओइंग टू इस वजह से कॉन्ट्रैक्टर के डिफॉल्ट की।
डिफ़ॉल्ट का मतलब होता है आपका वक्त पे काम पूरा ना करना। आपको तीन दिनों का टाइम दिया गया था, आपने सात दिन में भी पूरा नहीं किया, then you have defaulted on your duties. तो कॉन्ट्रैक्टर ने भी कुछ काम वक्त पे नहीं किया, सही वक्त पे आया नहीं, काम नहीं किया, तो कॉन्ट्रैक्टर के डिफ़ॉल्ट की वजह से ऐसा हो रहा है। चलो, इट की वर्ब है इज, एक्सचेकर की वर्ब है मस्ट हैव इनकर्ड। इनकर वर्ड का मतलब होता है किसी नुकसान को, किसी एक्सपेंडिचर को सहना, है ना, कोस्ट की, किसी चीज़ की कोस्ट को सहना। एक्सचेकर मतलब सरकारी खजाना, गवर्नमेंट कॉफर्स या ट्रेजरी। कह रहे जी the merchants are holding up all the available stock of salt and the prices of salt have already doubled. कह रहे जो मर्चेंट्स हैं, जो व्यापारी हैं, होल्ड अप करके बैठे हैं। होल्ड अप करना मतलब किसी चीज़ को पकड़ के रख लेना, डिटेन कर लेना, स्टोरेज में डाल लेना। उन्होंने जमा कर रखा है सारा अवेलेबल स्टॉक सॉल्ट का, और जो प्राइसेस हैं, दाम हैं सॉल्ट के, लगभग दुगने हो चुके हैं, हैव नियरली डबल्ड। मर्चेंट्स की वर्ब है आर होल्डिंग अप, प्राइसेस की वर्ब है हैव नियरली डबल्ड। कह रहा है it is not known who is really at fault. कह रहा है अभी भी ये पता नहीं है वास्तव में कौन आदमी फॉल्ट पे है, किसकी गलती से ये सब हो रहा है। चलिए, छोटा सा ही आर्टिकल था, थोड़ा सा पास जानेंगे, पास की लैंग्वेज पढ़ेंगे, आप अपने अंदर कॉन्फिडेंस को फील करेंगे। जल्दी से अपने क्विज पे आ जाओ, जो सीखा है इस पे अप्लाई कर देना है। पहले क्वेश्चन में आपसे पूछा है कौन से ऐसे नुकसान हुए हैं जो हुए हैं ओइंग टू वजह से, और किसके, कोचीन साल्ट फेमाइन की वजह से, और जैसा कि इस आर्टिकल में मेंशन भी किया गया है। मैं यहाँ पे पाँच सेकंड का पॉज लूँगा, जिसने आर्टिकल ठीक से पढ़ा है एक मिनट में इसका जवाब दे सकता है। मिनट तो ज़्यादा बोल दिया मैंने, पाँच सेकंड में निकल आएगा, है ना। कोशिश करो सभी लोग। चलो भाई, इसका आंसर क्या होगा? थायराइड रिलेटेड इश्यूज हो रहे हैं वहाँ की आबादी में, या लॉस ऑफ बिजनेस हो रहा है साल्ट के मर्चेंट्स को, साल्ट के व्यापारियों को, या लॉस ऑफ रेवेन्यू हो रहा है वहाँ की सरकार को, या फिर प्रोटेस्ट हो रहे हैं पूरी सिटी के अंदर। देखो जवाब है इसका डी। भाई वहाँ पे थायराइड की कोई पॉपुलेशन में परेशानी हुई है पता नहीं हमें, हो सकती है हुई हो, लेकिन इस आर्टिकल में मेंशन नहीं है। सॉल्ट मर्चेंट्स को भी नुकसान हो सकता है हुआ हो, आर्टिकल में मेंशन नहीं है। वहाँ पे प्रोटेस्ट भी हो सकता है हुए हों, लेकिन आर्टिकल में मेंशन नहीं है। आर्टिकल में इतना मेंशन है कि लोगों को परेशानी हो रही है, लोगों ने धरना प्रदर्शन किया, आर्टिकल में कहीं नहीं लिखा। हाँ, लॉस ऑफ रेवेन्यू जरूर हो रहा है, डी आपका आंसर बन जाएगा। सेकंड क्वेश्चन है go back to salt mines, already करवा चुका हूँ आपको, सब लोग ट्राई करो इसको। कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में इसका आंसर भी डाल रहा हूँ, go back to salt mines, वहाँ से चेक कर लेना। अब देखो तीन और चार क्वेश्चन में दो एरर्स पड़ी हुई हैं, सेंटेंस आपके सामने है, एक बार सभी लोग ट्राई दो, दोनों एरर्स मैं आपको अभी करवा देता हूँ।
पॉज कर लो वीडियो को यहीं पे, है ना, आपको टाइम मिल जाए जितना चाहिए हो। करवा दूं मैं, पॉज कर लेना अपने हिसाब से, देख लेना। After the onset of, of a recession small businesses या स्मॉल बिजनेसेस लिखना चाहिए, small businesses may find them at the cusp of insolvency as during a financial turmoil there is barely any financial institutions that risk lending money to them. कह रहे रिसेशन के ऑनसेट के बाद, ऑनसेट का मतलब होता है किसी चीज़ की शुरुआत, रिसेशन का मतलब होता है मंदी। मंदी की शुरुआत के बाद छोटे व्यापारी हो सकता है अपने आप को पाएं, फाइंड देम करें, और कहाँ पे, एट द कस्प ऑफ पे, यानी कगार पे, और कगार है इंसॉल्वेंसी की, यानी कि, अ, बैंक्रप्सी की, दिवालियेपने की। कह रहे एज क्योंकि ड्यूरिंग ए फाइनेंशियल टर्मोइल, एक फाइनेंशियल टर्मोइल के दौरान वहाँ पे बेयरली ही, ना के बराबर ही कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होता है जो रिस्क करे उनको मनी लेंड करना, उनको पैसे उधार में देना। देखो पहली एरर आपको मिलेगी एट द कस्प ऑफ में, यहाँ लिखना चाहिए ऑन द कस्प ऑफ। दूसरी एरर मिलेगी आपको यहाँ इस वर्ब में, यहाँ पे इज की जगह आना चाहिए आर। और आर क्यों आएगा? क्योंकि ये जो आर है ना, ये कनेक्टेड है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से, और देखो दैट इसके लिए आया है और इसकी वर्ब भी प्लूरल है, मतलब ये बिल्कुल सही है, इसको चेंज नहीं करना, चेंज करना है यहाँ पे इस नाम की वर्ब को आर में, ठीक है ना। इंस्टीट्यूशंस प्लूरल है, इंस्टीट्यूशंस बहुत सारे हैं, तो देयर के बाद की वर्ब भी इसी इंस्टीट्यूशंस के हिसाब से आएगी, क्योंकि दैट के बाद का जो वर्ब है वो भी इसी के हिसाब से आ रहा है, तो हमें पता लग गया इसको चेंज करना है। तो दो एरर्स थी इसमें। पांचवें सेंटेंस में मैंने आपको एक फ्रेज दिया है नॉट टू स्पीक ऑफ, इसको यूज़ करते हुए एक सेंटेंस आपको बनाना है। बनाओगे लिखोगे तो बन जाएगा, नहीं तो ज़िंदगी भर नहीं बनेगा, सोचते रह जाओगे कैसे बनता है। कोशिश करेंगे सभी लोग, कमेंट्स में डालेंगे। पांचों क्वेश्चंस के आंसर मैं भी कमेंट्स में डाल रहा हूँ, जाके चेक करो। आउट ऑफ 5 कितने मार्क्स मिले ज़रूर से बताना। चलिए मुलाकात होगी नेक्स्ट पार्ट में, और ये क्लास कैसी लगी ये भी बताना कमेंट्स में। अगर आपको अच्छी लगेगी तभी कंटिन्यू कर पाऊंगा, है ना, मज़ा आएगा आपको सभी को, तभी करेंगे इसको कंटिन्यू आगे। चलिए इसी तरीके से इंटरेस्टिंग तरीके से अगर आप पढ़ना चाहते हैं एसएससी बैंकिंग यूपीएससी के लिए, या आप राइटिंग स्किल्स डिस्क्रिप्टिव लिखना सीखना चाहते हैं लॉजिक के साथ में, आप ज्वाइन कर सकते हैं अपनी ऐप को। ऐप रखिए कमेंट सेक्शन में, इसका लिंक रखा है, जाके डाउनलोड करो। सभी कोर्सेज मिल जाएंगे English के। मैं पर्सनली सभी कोर्सेज को डिज़ाइन करता हूं और सभी वीडियोस को आपके लिए तैयार, तैयार करता हूं। कोई भी क्वेरी हो relating to the app courses, ये नंबर है व्हाट्सअप का, आप टीम से व्हाट्सअप के थ्रू बात करें चैट करके। Until then signing out.